मंद्य प्रदेश के लिहास एक बेहद एहम सवाल के साथ तो सवाल ये कि क्या कमना सरकार में दिगविजे सिंग सरकार चला रहे हैं वन मंत्री उमर सिंगार ने कहा और ये बयान दिया कि परदे के पीछे से सरकार को चला रहे हैं दिगविजे सिंग दिगविजे संग दरसल एक पत्र लिखा था और इस पत्र को लेकर के उमर सिंगार ने प्रतिक्रिय दी कि परदे के पीछे से तो सरकार को दिगविजे संग है चला रहे हैं दिगविजे संग को पत्र लिखने के जरूरत क्या थी अब प्रदेश सरकार के मंतरी ही अगर ऐसी भाषा का स्तवाल करते हैं या प्रदेश सरकार के मंतरी ही अगर ऐसे बयान देते हैं तो प्रदेश में सरकार के अंदर के हालात क्या हैं ये समझने में कोई बहुत कठनाई नहीं होगी दिगविजे सिंग को एक मजबूत धूरी माना जाता रहा है मद्दप्रदेश की राजनीती की कॉंगेस की लिहाज से और ये कहा जा रहा था काफी लबे वक्स है कि दिगविजे सिंग का काफी दखल है सरकार के अंदर और दिगविजे सिंग अपने मन मताविक काम करवाते हैं सरकार के अंदर तो वहीं दिगविजे सिंग ने जब मुक्यमंत्री कमलनाथ को पत्र लिखा तो वनमंत्री उमर सिंगार ने ये खुलासा कर ही दिया और कहे दिया कि दिगविजे सिंग को पत्र लिखने की जरूरत थी क्या, परदे की पीछे से तो दिगविजे सिंग ही सरकार चला रहे हैं